ओम शांति। आज 30 जनवरी 2023। आज की साकार मुरली से बाबा हम बच्चों को गुण सिखाते हैं पवित्रता का। पवित्रता के गुण को धारण कर बाबा कहते हैं तुम 21 जन्म के लिए पवित्र दुनिया के मालिक बन जाते हो। पवित्रता में इतनी शक्ति है जो सारे विश्व को परिवर्तन कर देती है। पांचों तत्व को, सभी आत्माओं को पवित्र बन जाते हैं जब, तो वो सतयुगी दुनिया कहलाती है और ऐसी सतयुगी दुनिया के मालिक बनते हैं। पवित्रता की शक्ति को जब हम धारण करते हैं तो वो पवित्रता की शक्ति आत्मा के अनेक जन्मों के विकर्मों को विनाश करती है। आत्मा जो विकारों की अग्नि में तप रही है उसके जीवन में शीतलता लाती है। आत्मा जो अज्ञान के अंधकार में भटक रही है उसे तीसरा नेत्र मिल जाता है। और जब ऐसी पवित्रता की शक्ति को धारण करते हैं तो विश्व परिवर्तन होता है। द्वापर युग के अंदर भी अगर हम देखें तो सन्यासियों ने अपनी पवित्रता की बल से ही सृष्टि को कुछ न कुछ थमा कर रखा और पवित्रता के अंदर ही इतनी शक्ति है जो सृष्टि को थमाती भी है और सतयुगी दुनिया भी बनाती है। तो श्रीमत पर हम पवित्रता को जब धारण करते हैं तो पूरी दुनिया को हम सतयुगी दुनिया बनाते हैं, पवित्र दुनिया बनाते हैं। और ऐसी पवित्र दुनिया में चलने के लिए पवित्रता की धारणा अपने जीवन में अपनाना है। बाबा बच्चों को इस धारणा को अपनाने के लिए इसलिए कहते हैं क्योंकि पवित्रता का गुण एक ऐसा गुण है जिसको धारण करने से सर्वगुण सहज रूप से हमारे जीवन में आने लगते हैं। और जितना हम गुणों को प्रैक्टिकल में प्रैक्टिस करते हैं, गुणवान बनते हैं, कर्म में लाते हैं, तो हमारे कर्म में कुशलता आती है, व्यवहार में कुशलता आती है। तो हमारा स्वयं पर पूर्ण अधिकार या नियंत्रण है और जिसका स्वयं पर पूर्ण अधिकार और नियंत्रण है उसे दूसरों को नियंत्रित करना नहीं पड़ता। तो स्वराज्य अधिकारी विश्व राज्य अधिकारी बन जाते हैं। और क्योंकि इंटेंशंस प्योर है, व्यवहार में शुद्धि है, इसीलिए सारी कारोबार उनकी बहुत सुचारू रूप से चलती है। तो पवित्रता की शक्ति से विश्व का मालिक बनते हैं। इसीलिए इस पवित्रता के गुण को धारण करें और अपने स्वराज्य अधिकार से विश्व राज्य अधिकार को प्राप्त करें। आज के दिवस की यही शुभकामना। ओम शांति।